वेलकम बैक दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल IGNOU WALAY पर। और जैसा आप सभी को पता ही है कि बार-बार हमारे TELEGRAM CHANNEL पर एक पोल लगाया जाता है जिसमें हम पूछते हैं आपसे कि कौन सा सब्जेक्ट कोड आपको सबसे ज़्यादा चाहिए इस समय। तो एक सब्जेक्ट कोड को लेकर डिमांड बहुत ज़्यादा है क्योंकि ये सब्जेक्ट कोड जो है LITERATURE का है, ENGLISH LITERATURE का ये सब्जेक्ट कोड है आपका BEGC 132 है ना। ENGLISH सब्जेक्ट कोड का LITERATURE का ये सब्जेक्ट कोड है, इसलिए इसको समझने में लोगों को बहुत ज़्यादा क्या हो रही है, दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। और इस दिक्कत को सुलझाने के लिए मैंने क्लास आपके लिए यहाँ पर बनानी शुरू कर दी है। अब सब्जेक्ट कोड आप अपना देख ही पा रहे होंगे, सब्जेक्ट कोड है आपका BEGC 132 और यह है selection from writing, Indian writing, यानी कि कुल मिलाकर यहाँ पर हम बात करेंगे INDIAN LITERATURE की। इस सब्जेक्ट कोड में हम बात करेंगे दोस्तों INDIAN LITERATURE की। क्लियर? तो भारतीय जो साहित्य है उसके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे और उसका कौन सी यूनिट आज हमने उठाई है, वो उठाई है हमने दलित वॉइसेस, क्योंकि DALIT LITERATURE के बारे में 100% एक क्वेश्चन आपका पेपर में जरूर आएगा DALIT LITERATURE का। जिन हमारे दोस्तों ने क्या देखा होगा, हमारा previous year question paper series देखी होगी, तो उसमें मैंने आपको बताया था कि 100% छपने वाला प्रश्न है DALIT LITERATURE। मतलब आप ये मान के चलिए BEGC 132 के अगर आप 3 से 4 क्वेश्चन पेपर भी उठाकर देखेंगे तो ऐसा एक भी क्वेश्चन पेपर आपको नहीं मिलेगा जिसमें DALIT LITERATURE या INDIAN DALIT LITERATURE के बारे में क्वेश्चन ना हो। 100% पूछा जाने वाला सवाल है ये। तो इस क्लास में हम उसी सवाल को क्लियर करेंगे क्योंकि ये लगभग आपसे कितने नंबर में पूछा जाता है, उसमें या तो आपका 20 नंबर में आएगा या फिर आपका 10 नंबर में आएगा ये सवाल DALIT LITERATURE। आप इसकी हेडिंग भी बना सकते हैं। तो आज की क्लास में हम बात करेंगे जो DALIT LITERATURE है इसका क्या इतिहास रहा आपके DALIT LITERATURE का, दलित साहित्य का। तो आप सबको तो पता ही है दोस्तों, दलित जो होते हैं हमारे देश में, दलित को माना जाता है शेड्यूल्ड कास्ट। क्या माना जाता है दोस्तों? दलित को माना जाता है शेड्यूल्ड कास्ट यानी कि एससी। और आपको पता ही है एससी को उनका अधिकार दिलाने के लिए, दलित समुदाय को उनके राइट्स तक पहुंचाने के लिए और DALIT LITERATURE में सबसे बड़ी भूमिका रही है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की। तो बाबा साहेब के नाम से जिन्हें हम जानते हैं, भारत के क्या हुए हैं, पहले कानून मंत्री भी हुए और भारतीय संविधान के निर्माता भी हुए, फाउंडर भी हुए। तो इतनी बड़ी उनकी जो भूमिका रही है उसके बारे में भी हम बात करेंगे DALIT LITERATURE के, और साथ-साथ हम जानेंगे इस DALIT LITERATURE का जो क्या रहा है इतिहास। तो ये क्लास थोड़ी सी लॉन्ग चलने वाली है क्योंकि DALIT LITERATURE के बारे में कोई भी सवाल अगर आपके पेपर में आएगा तो इस क्लास से वो पूरी तरीके से क्या होगा, कवर होगा। सबसे पहले इंट्रोडक्शन से आज हम क्लास को शुरू करते हैं दोस्तों। चलिए, जो पॉइंट्स मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा उन्हें आप जरूर हाईलाइट करते चलेंगे। द वर्ड दलित, ये जो शब्द है आपका दलित, ये जो दलित शब्द है आपका, इसका मीन होता है ब्रोकन पीपल। ब्रोकन पीपल का मतलब क्या दोस्तों, यहाँ पर ब्रोकन पीपल का मतलब है ऐसे लोग जो समाज में बहुत ज्यादा पिछड़े हुए होते हैं। किस किस रूप में, इकोनॉमिकली, सोशली और आप कह सकते हैं कल्चरली, यानी सांस्कृतिक रूप से, सामाजिक रूप से, आर्थिक रूप से और इवन राजनीतिक भूमिका में अगर देखें तो ये लोग बहुत ज़्यादा क्या होते हैं, पिछड़े हुए होते हैं। इसलिए इन्हें नाम दिया गया है दलित को क्या कहा गया है डायरेक्ट यहाँ पर, यहाँ पर दलित को डायरेक्ट कहा गया है ब्रोकन पीपल, ठीक है। इन इंडियन कास्ट हायरार्की, अगर भारत के कास्ट हायरार्की यानी कि जाति का वर्गीकरण के बात अगर हम करें तो इनकी पोजीशन जो है वो सबसे नीचे मानी गई है। क्या मानी गई है? सबसे नीचे मानी गई है। और इन्हें कहीं कहीं पर अनटचेबल, अनटचेबल तो आप जानते ही होंगे, अस्पर्श या अछूत माना गया है और इन्हें ही हम कहते हैं दलित। तो उम्मीद है दलित शब्द का मीनिंग आपको समझ में आया होगा। अनटचेबल जिन लोगों को कहा जाता है, हमारी जो इंडियन कास्ट हायरार्की है उसमें सबसे लोएस्ट पोजीशन इन्हें दी गई है। लेकिन जब से संविधान लागू हुआ है 1950 से लेकर आज तक, 1950 से लेकर आज तक इनके साथ बहुत ज्यादा क्या नहीं हुआ, आप ऐसा मान के चलिए एक्सप्लोइटेशन इनका कम हो गया है, क्योंकि अब इनके संरक्षण में है ना, इनके आप ऐसा कह सकते हैं इनकी सुरक्षा में इनके अधिकारों को लेकर हमारा संविधान खड़ा रहता है और इन्हें आरक्षण दिया जाता है और इस समुदाय को आगे बढ़ाने की कोशिश की जाती है, है ना। दे लिव्ड, वो कहाँ रहते हैं दोस्तों? They lived in a precarious existence. Precarious existence का मतलब यहाँ पर यह है दोस्तों, यहाँ पर आप ऐसा मान के चलिए कि वो एक ऐसी कंडीशन में रहते हैं दोस्तों जो पूरी तरीके से रिजेक्टेड है, जहाँ पर बार-बार क्या होता है, भेदभाव होता है। और याद रखिए बार-बार अपर कास्ट के जो लोग हैं इनका क्या करते हैं दोस्तों, शोषण करते हैं। ऐसे समुदाय को माना गया है दलित समुदाय। क्लियर। और यहाँ पर एक बात आपको याद रखनी है, the literature born of this suffering, यानी एक ऐसा साहित्य है जो इनके इसी दर्द और पीड़ा को दिखाता है, इनके साथ होने वाले अन्याय को दिखाता है, असमानता को दिखाता है। ऐसे लिटरेचर को दलित लिटरेचर कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? ऐसे ही लिटरेचर को दलित लिटरेचर कहते हैं जो हमारे देश के दलित समुदाय के इनजस्टिस को, इनइक्वालिटी को और इनके साथ होने वाले जेंडर डिस्क्रिमिनेशन को, कास्ट डिस्क्रिमिनेशन को दिखाता है। क्लियर। तो ये है हमारा क्या, दलित लिटरेचर। तो आपको दिखाई दे गया होगा दैट इज दलित लिटरेचर, जिसकी बात हम आज करने वाले हैं। डन दोस्तों। तो लास्ट में इस पूरी क्लास के मैं आपको एक थोड़ा सा निचोड़ भी यहाँ पर दिखा दूँगा। अब बात करते हैं, एक व्यक्ति हुए हैं जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे होंगे, इनका नाम है एलेनॉर जेलियट। क्या नाम है इनका दोस्तों, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, इनका नाम है एलेनॉर, इनका नाम क्या है, एलेनॉर जेलियट। क्लियर। ये एक व्यक्ति हुए जिन्होंने क्या किया था, जिन्होंने, ये यूएसए के व्यक्ति थे, इन्होंने दलित समुदाय के इतिहास के बारे में काफी कुछ बताया है, है ना। क्या बताया, दलित समुदाय जो है आपका, इसकी हिस्ट्री के बारे में काफी कुछ इन्होंने बताया है। चलिए इनके द्वारा बताई गई दलित समुदाय की हिस्ट्री को समझते हैं, तभी हम दलित लिटरेचर को भी समझ पाएँगे, या आप इसे दलित साहित्य भी कह सकते हैं। देखिए एलेनोर जेलियोट जो थे, इनके बारे में दो तीन बात आपको याद रखनी है। ये एक प्रोफेसर थे किसके? हिस्ट्री के। कहाँ पर थे हिस्ट्री के प्रोफेसर? यूनिवर्सिटी ऑफ मिनेसोटा यूएसए। जो माइनोस्टा की क्या थी? यूनिवर्सिटी थी यूएसए में, वहां पर ये हिस्ट्री के प्रोफेसर थे। क्लियर। इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो दलित मूवमेंट हुआ था, इंडिया का जो दलित मूवमेंट हुआ था जिसमें दलित लोग शामिल थे और बौद्ध धर्म के बुद्धिस्ट लोग भी शामिल थे, उसको लेकर उन्होंने क्या की थी, एक पुस्तक तैयार की थी जिसका नाम था फ्रॉम अनटचेबल टू दलित, है ना, 1996। यानी इनका कहने का मतलब यह है कि इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी 1996 में और उसमें ये हिस्ट्री को बताया था इन्होंने, और पुस्तक का नाम क्या रखा था आपको दिखाई दे रही होगी, फ्रॉम अनटचेबल। यहाँ पर लिखा हुआ है फ्रॉम अनटचेबल टू दलित। क्या नाम है पुस्तक का, ये बात आप याद रखेंगे, अनटचेबल टू दलित। तो इस पुस्तक में उन्होंने क्या किया था, दलित समुदाय की सारी बातें लिखी थी। क्या लिखा था इन्होंने, कहा था कि जो दलित साहित्य है, जो दलित लिटरेचर है, ये क्या है, एक मूवमेंट की जानकारी देता है, जो आंदोलन कहाँ पर हुआ था, महाराष्ट्र में हुआ था दलित लोगों का। क्लियर। और साथ साथ ये भी कहते हैं कि in the quality of writing, its variety, its aesthetic consideration, its sense, being a movement, tie social actions, यानी कि जो चीज उन्होंने दलित लिटरेचर में लिखी उसकी राइटिंग हो, उसका कंटेंट हो, और आप कह सकते हैं उसका जो क्या हो, एस्थेटिक वैल्यू हो, सौंदर्य हो, और मूवमेंट के बारे में जो उसके क्या है सेंस है, वो सब एक बात को जागृत करते हैं, और दैट इज कॉल्ड दलित साहित्य। और यहाँ से क्या होता है, दलित साहित्य का निर्माण आपका होना शुरू हो जाता है धीरे धीरे। साथ साथ someday be an all India movement, और ये कहते हैं एलेनोर ये कहते हैं कि ये जो दलित मूवमेंट है जो अब कब हो रहा है, 1996 में हो रहा है, ये मूवमेंट एक दिन महाराष्ट्र से बढ़कर पूरे ऑल ओवर इंडिया में आपका जरूर फैलेगा। तो जो एलेनोर थे आपके, एलेनोर ने क्या किया था, एक पुस्तक लिखी थी जिसमें उन्होंने दलित समुदाय के महाराष्ट्र मूवमेंट के बारे में सबसे ज्यादा बताया, और महाराष्ट्र मूवमेंट के बारे में जो इन्होंने बताया वही आज के समय एज अ हिस्टोरिकल आप कह सकते हैं source of information about Dalit समुदाय, दलित समुदाय के बारे में इंफॉर्मेशन का सबसे बड़ा सोर्स माना गया है आप इनका यही बुक जो है from untouchable to Dalit. Clear दोस्तों, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे। अब बात करते हैं व्हाट इज दलित लिटरेचर। अब आ जाते हैं पूरे, हमने दलित समुदाय समझ लिया, इसका इतिहास का सोर्स समझ लिया। अब बात करते हैं कि दलित लिटरेचर हालांकि है क्या, ये आपको पता होना चाहिए। Dalit literature is not simply literature, यानी इतना सरल नहीं है जितना हम समझते हैं। ये क्या है, ये associated, associated with a movement to bring about change, यानी कि आप ये कह सकते हैं, मैं यहाँ पर आपके लिए लिख देता हूँ ये चीजें कि दलित लिटरेचर में आखिरकार है क्या, यही पॉइंट्स आपको वहां पर लिखकर आने हैं दोस्तों, जो मैं आपके लिए यहाँ पर लिखूंगा। तो जो दलित लिटरेचर है आपका, ये किसके बारे में बात करता है, ये बात करता है एक मूवमेंट के बारे में। किसके बारे में दोस्तों, एक मूवमेंट के बारे में क्या करता है, बात करता है। और ये मूवमेंट था क्या करने के लिए, ब्रिंग चेंजेस, है ना, bring changes in the society. आप कह सकते हैं समाज में परिवर्तन लाने के लिए जो दलित मूवमेंट चलाया गया था उसी मूवमेंट के बारे में बात करता है आपका कौन सा लिटरेचर, उसी मूवमेंट के बारे में आपका बात करता है दलित लिटरेचर। क्लियर, इतनी बात आपको याद रहेगी। साथ साथ यहाँ पर लिखा हुआ है it will be strongly Evident that there is no stabilized critical theory and point of view behind them. यानी कि ये एक बात करता है दलित लिटरेचर, ये कहता है कि दलितों के लिए कोई भी विशेष थ्योरी या दलित समुदाय के लिए कोई भी विशेष लिटरेचर नहीं लिखा गया है। अर्जुन डांगल, ये आपको व्यक्ति दिखाई दे रहे होंगे, इन्होंने क्या किया, ये मराठी दलित राइटर हैं, यानी मराठी दलित राइटर के बारे में भी आप यहाँ पर बता सकते हैं, जिनका नाम क्या है दोस्तों, अर्जुन डांगल, है ना। और ये क्या है, ये एक मराठी, मराठी दलित राइटर है, है ना। और इन्होंने भी क्या किया था दोस्तों, इन्होंने भी दलित समुदाय के बारे में काफी कुछ लिखा है। इन्होंने ये कहा कि ये जो दलित लिटरेचर है ये रिवोल्ट यानी विद्रोह और नेगेटिविज्म, नेगेटिविज्म यानी कि नकारात्मकता से भरा हुआ है। कारण क्या है मैं आपको बताता हूँ। ये जो आपका दलित समुदाय है ये सोशल, इकोनॉमिकल, कल्चरल इनइक्वालिटी से भरा पड़ा है। तो उन्होंने ये कहा कि जो दलित लिटरेचर है, दलित लिटरेचर जो है ये बात करता है किसकी, दलित लिटरेचर बात करता है आपकी डिस्क्रिमिनेशन की, डिस्क्रिमिनेशन है ना, यानी कि भेदभाव की। साथ साथ ये बात करता है इनइक्वालिटी की, किसकी दोस्तों, इनइक्वालिटी की बात करता है दलित लिटरेचर, साथ साथ इनजस्टिस की यानी कि अन्याय की भी ये बात करता है। ये बात कहते हैं आपके अर्जुन डेंगल। इसके अलावा आपको याद रखना है दलित लिटरेचर पूरी तरीके से लिखा नहीं गया। तुम सोचो जो समाज का एक ऐसा हिस्सा जिसके खाने के एक समय पे क्या था, पूरी तरीके से पर्याप्त सुविधा नहीं थी, उसके लिए लिटरेचर तो कौन ही लिखेगा, इसलिए इनका लिटरेचर पूरी तरीके से लिखा नहीं गया। ये केवल एक रिफ्लेक्शन है इमोशंस का, उन फीलिंग्स का जो किसी पर्पस से जुड़ी हुई थी। और पर्पस क्या था, केवल एक ही पर्पस था, उस एक्सप्लोइटेशन को रोकना जो कास्टिज्म में इंडिया में होता है। यानी कहने का मतलब यह है कि पूरा दलित जो आपका लिटरेचर है ये इन सोच से भरा हुआ, उन फीलिंग से भरा हुआ है, जो फीलिंग ये कहती है कि कम से कम अपर कास्ट के थ्रू हमारा यानी निचली कास्ट का या फिर दलित समुदाय का क्या ना हो, शोषण ना हो। दैट इज दलित लिटरेचर जो बात करता है आपका किसका, एक्सप्लोइटेशन का इन इंडिया। क्लियर दोस्तों, तो ये हो गया आपका क्या, Dalit literature. Doctor Bhimrao Ambedkar and literature. तो मैंने आपको बताया था दलित समुदाय के अधिकारों को उन तक पहुंचाने के लिए और आप कह सकते हैं उन लोगों को आगे बढ़ाने के लिए सबसे बड़ी भूमिका रही है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की। और इन्होंने क्या किया है, इन्होंने जो लिटरेचर दिया है वो अपने आप में क्या है, एक दलित लिटरेचर है। क्लियर? तो आपको तो पता ही है जो आपके भीमराव अंबेडकर हैं, इन्हें माना जाता है एक पावरफुल लीडर। किसके लिए? दलित के लिए। ये बात तो हम सबको पता ही है। साथ साथ इन्होंने एक क्रांति चलाई थी जिसका नाम था दलित पैंथर्स। आपको पता होगा दलित पैंथर्स के नाम से एक इनका मूवमेंट था अपना, जिसमें उन्होंने क्या किए, अपने आइडियाज, अपने मैसेजेस लोगों तक पहुंचाए। साथ साथ आपको भी पता है उनकी बुद्धिज्म की जो क्या थी विचारधारा थी, उसमें ये कहा गया था कि दलित समुदाय भी बाकी समुदाय जैसा ही है और इस कास्ट सिस्टम को यहाँ पर खत्म किया जाना चाहिए। इतनी बात आपको याद रहेगी। साथ साथ उन्होंने ये कहा कि ये जो कास्ट सिस्टम है ये किस तरीके का है, ये हेरेडिटिकल है, यानी कि आप जिस कास्ट में जन्म लेते हैं आप उसी कास्ट के, भले आप में कोई भी क्या ना हो, गुण क्यों ना हो। ये बिल्कुल महाभारत की उस कहानी जैसा है, जैसे कर्ण का आपने देखा होगा, कर्ण का जन्म यदि आप मान लीजिए शूद्रों में हुआ है, ब्राह्मण में नहीं हुआ या क्षत्रियों में नहीं हुआ तो उसे शिक्षा लेने का अधिकार नहीं है। तो बिल्कुल सेम यही कंडीशन है हेरिडिटी की। हेरिडिटी का मतलब क्या है? जहां आपने जन्म लिया आप उसी कास्ट के माने जाएंगे। और marriage, marriage restrictions, marriage restrictions का तो आपको पता ही है कि आप अपनी कास्ट से बाहर क्या नहीं कर सकते, शादी नहीं कर सकते। ये दो सबसे बड़े कारण है कि दलित समुदाय अभी तक उभर नहीं पा रहा है ना, दलित समुदाय उभर नहीं पा रहा, ये दो कारण है। कारण क्या है? एक तो जन्म जिस कास्ट में होगा उसी कास्ट का व्यक्ति को माना जाएगा, ये जो आपका जन्म आधारित कास्ट है ये, और दूसरा मैरिज रिस्ट्रिक्शंस। अब भी हम ये एक्सेप्ट नहीं करते कि दूसरी जाति के लोग किसी अन्य जाति में क्या कर सकते हैं दोस्तों, शादी या संबंध स्थापित कर सकते हैं। क्लियर दोस्तों? चलिए, तो उम्मीद है इतनी बात आपको क्लियर हो गई होगी। अब वक्त है इस पूरी क्लास का निचोड़ लाने का और कुछ आपको बुलेट पॉइंट्स देने का दोस्तों। क्लियर? चलिए मैं आपको देता हूं यहाँ पर कुछ बुलेट पॉइंट्स। तो आपसे पेपर में पूछा जा सकता है यहाँ पर DALIT LITERATURE, तो जो पॉइंट्स मैं अब आपको यहाँ पर बताऊंगा आप उन्हें क्या करेंगे, ऐड करेंगे यहाँ पर। क्लियर दोस्तों? तो जो आपका DALIT LITERATURE हुआ है वो है क्या, समझने की कोशिश करना आप। सबसे पहली बात तो जो DALIT LITERATURE है इसकी शुरुआत जो होती है वो किससे होती है, ये होती है आप कह सकते हैं जो हमने फर्स्ट पेज पे पढ़े थे, है ना। देखिए एक एक चीज को रिवाइज कराने के लिए मैं वहां पर उसे ऑन भी करूंगा। ब्रोकन पीपल इन्हें कहा गया, अनटचेबल इनको माना गया, और आपको पता ही है जो हमारी क्या इंडियन कास्ट सिस्टम है उसमें सबसे लोएस्ट इन्हें क्या दी गई है, पोजीशन दी गई है। क्लियर? तो क्या माना गया इनको, ब्रोकन पीपल माना गया। तो आप लिख सकते हैं यहाँ पर दलित कम्युनिटी, दलित कम्युनिटी जो है इन्हें क्या कहा गया, ब्रोकन पीपल, ब्रोकन पीपल, है ना। यही है DALIT LITERATURE की खास बात। दूसरी खास बात क्या है, यहां पर इन्हें सोशली, इकोनॉमिकली, और आप कह सकते हैं सोशली इकोनॉमिकली के साथ साथ आप यहां पर कह सकते हैं कल्चरल या कल्चरली क्या माना गया है, डिसएडवांस्ड, डिसएडवांटेज्ड, है ना। इन्हें ये चीजें क्या नहीं है, प्राप्त नहीं है। साथ साथ आप कह सकते हैं जो इंडियन कास्ट सिस्टम है, है ना, जो आपका क्या है, Indian caste system, Indian caste system, उसमें क्या किया गया, इन्हें सबसे लोएस्ट पोजीशन यहाँ पर दी गई है, लोएस्ट पोजीशन यहाँ पर इन्हें क्या दी गई है, दी गई है। और याद रखिए लोएस्ट पोजीशन में भी आप ये कह सकते हैं कि इन्हें यहाँ पर अनटचेबल माना गया है दोस्तों। क्या माना गया है इन्हें, यहाँ पर अनटचेबल की संज्ञा यहाँ पर दे दी गई है, अस्पृश्य जिन्हें हम कहते हैं। साथ साथ ये जो है DALIT LITERATURE है ये एक्सप्रेस करता है, DALIT LITERATURE एक्सप्रेस करता है क्या, फीलिंग्स, फीलिंग्स कह सकते हैं आप या फिर इमोशंस कह सकते हैं, है ना। DALIT LITERATURE आपका फीलिंग्स या इमोशंस को क्या करता है, एक्सप्रेस करता है, किसके खिलाफ, अगेंस्ट, आप यहाँ पर लिख सकते हैं अगेंस्ट, अगेंस्ट एक्सप्लोइटेशन, है ना। जो शोषण आप, आपके समुदाय का या फिर आप कह सकते हैं दलित समुदाय का हो रहा है, उसके खिलाफ जो इमोशंस और फीलिंग्स है उसकी बात करता है आपका कौन सा लिटरेचर, आपका DALIT LITERATURE। इतनी बात आपको याद रहेगी, डन दोस्तों। देखिए इतनी बात अगर आपको याद रहेगी तो आपको लिखना है कि DALIT LITERATURE ये फोकस किस पे करता है। अब इसकी बात लिखते हैं। Fifth point, it focuses, it focuses on injustice, है ना, यानी होने वाले अन्याय को लेकर बात करता है। साथ साथ ये फोकस करता है इनइक्वालिटी, इनइक्वालिटी, है ना, अन्याय, असमानता, और साथ साथ ये बात करता है किस पर, आप कह सकते हैं, हाँ, आप कह सकते हैं इनजस्टिस हो गया, इनइक्वालिटी हो गया, और यहाँ पर एक और वर्ड आपका था दैट इज, हाँ, सफरिंग, जो इन्हें पीड़ा भुगतनी पड़ी है इतिहास से लेकर अब तक, उसकी ये बात करता है। इन तीन की बात करता है कौन आपका, इन तीन की बात करता है आपका DALIT LITERATURE। साथ साथ DALIT LITERATURE में अगर हम बात करें तो DALIT LITERATURE में एक बुक का नाम आपको मैंने अभी बताया था, अनटचेबल दलित, अनटचेबल दलित, ये एक ऐसी बुक है, एक, एक किताब है जिसमें क्या किया गया है, दलित समुदाय के हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव को यहाँ पर दिखाया गया है। हिस्टोरिकल आप क्या कह सकते हैं, मूवमेंट को दिखाया गया है। ये जो मूवमेंट हुआ था कहाँ पर हुआ था, मैंने ये भी आपको बताया था, ये मूवमेंट हुआ था आपका महाराष्ट्र में, है ना। कहाँ हुआ था दोस्तों, महाराष्ट्र में हुआ था। और जो कि किस किस का, एक तो इसमें दलित समुदाय शामिल था आपका, और साथ साथ इसमें थे आपके क्या, बुद्धिस्ट शामिल। ये बात मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। क्लियर दोस्तों? तो उम्मीद है सारे पॉइंट्स आपको क्लियर हो गए होंगे। DALIT LITERATURE पर अगर कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप उसे कर पाएंगे। इसके अलावा आपको कोई भी अगर डाउट बनता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसे आप क्या कर सकते हैं, नोट कर सकते हैं। मैं आपसे कहूँगा कि BEGC एक सौ बत्तीस, BEGC 132 जो है दोस्तों, तो इसका जो है ये क्वेश्चन जो दलित समुदाय वाला है 100% यहाँ पर छपेगा ये प्रश्न, इस बात की मैं गारंटी लेता हूँ। और अगर आपको क्लास पसंद आई तो आप कमेंट करें अगली क्लास लेने के लिए। ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहिए। थैंक यू, धन्यवाद, नमस्कार।